आप सबका स्वागत। बोलो शिव पुराण भगवान की जय, बोलो शिव शंकर पार्वती माता। दोस्तों, हमारे चैनल में आप सबका स्वागत है। बोलो शिव पुराण भगवान की, बोलो शंकर पार्वती माता की जय। दोस्तों, कल आगे आपको एक साधु के बारे में बताई थी, आज आपको और उससे आगे के शिव पुराण में कथाओं को बताएंगे। तो एक चंचला नाम की जो हमारी महिला थी, उसे उसने कहा, ब्राह्मण, मैं अपने धर्म को नहीं जानती थी, इसलिए मेरे द्वारा बड़ा दुराचार हुआ। ये भगवान से प्रार्थना करती है, जहाँ वो स्वामी जी बैठे हुए थे और ये औरत उससे क्षमा मांगने गई। उन्होंने कहा, स्वामी मेरे ऊपर अनुपम कृपा करके आप मेरा उद्धार कीजिए। आप आपके आज आपके बैराग रस से ओत प्रोत इस प्रवचन को सुनकर मुझे बड़ा भय लग रहा था और कांप उठी हूँ। मुझे ऐसे संसार से बैराग हो गया है। मुझ मूढ़ विचार चित्त वाली पापनी को धिक्कार है। तो ये जो एक चंचला नाम की एक महिला थी, तो वो सब अपने ब्राह्मण यानी ब्रह्मा जी से क्षमा याचना मांग रही है और कह रही है, मैं पापी हूँ, मैं धिक्कार है ऐसे मेरे पाप को, मैं निंदा योग हूँ, मैं कुसंगित विषयों के वाली हूँ और मेरे ही जो अधर्म से धर्म से अधर्म हुआ है उसको क्षमा करें। हाय, ये न जाने किसके घोर कष्टदायक बुद्धिमान दुर्गति से मुझे पड़ना पड़ेगा। वो अपने को धिक्कारती है और बड़ा बुरा भला कहती है, स्वामी से हाथ जोड़कर क्षमा मांगती है, कहती है, जो कौन बुद्धिमान पुरुष कुमार्ग में मन लगाने वाली मुझ पापनी का साथ देगा। मृत काल में उस भयंकर यमदूती को कैसे देखूंगी जब वे बाल पूर्वक बलपूर्वक मेरे ही गले में फंदे डालकर मुझे बांधेंगे, तब मैं कैसे धीरज धारण कर सकूंगी। नरक में जब मेरे शरीर के टुकड़े टुकड़े किए जाएंगे, उस समय विशेष दुख देने वाली और महायातना को मैं वहाँ कैसे सहूंगी। हाय, मैं मारी जाऊंगी, मैं जल जाऊंगी, मेरा हृदय विदीर्ण हो गया है और इस प्रकार से नष्ट हो गई हूँ, हो जाऊंगी, क्योंकि मैं हर तरह से पाप में डूबी रही हूँ। ब्राह्मण, आप मुझे कोई ऐसा उपाय बताइए कि गुरु आप ही मेरे माता हैं, आप ही मेरे पिता हैं, आप ही मेरे शरण में आए हुए मेरे जीवन का उद्धार करो। दीन अबला का आप ही उद्धार कीजिए और मैं उद्धार करके ही मुझे बताइए, मेरे जीवन का उद्धार करके मुझ पर कृपा कीजिए। सूत जी कहते हैं, सौनक, इस प्रकार खेद और वैराग से युक्त हुई चंचला ब्राह्मण देवता के दोनों चरणों में गिर पड़ी। तब बुद्धिमान ब्राह्मण ने कृपा पूर्वक उसे उठाया और इस प्रकार कहा, दोस्तों, कल चंचला की जो ये प्रार्थना अपने को धिक्कार रही है और बुरा भला अपने कर्मों को, पापों को और निष्कलंक सब कहकर पुकार कहती है और ब्राह्मण से क्षमा याचना हाथ जोड़कर मांगती है। तो दोस्तों, कल आगे की कथा आपको और बताएंगे शिव पुराण में, क्योंकि दोस्तों हम थोड़ी सी इसलिए पढ़ते हैं ताकि आपको समझ में आ जाए और आपको याद भी रहे थोड़ी। तो ये शिव पुराण दोस्तों आप भी ये एक अध्याय समाप्त हो गया और दूसरा अध्याय जो है हम आपको पढ़कर सुनाएंगे कल। दोस्तों बोलो शिव पुराण महाभगवान। आपके चैनल अगर हमारे चैनल में पहली बार आए तो लाइक करें और मेरे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करें। दोस्तों अगर गलत पढ़ते हो तो भी कमेंट करें और सही पढ़ते तो भी कमेंट करना, ताकि आपको हम हमसे जो गलती हो जाती है पढ़ने में शायद हमारी समझ से, तो हम उसको सुधार कर आपको और अच्छे से मिठास में पढ़कर सुना सकें। बोलो शिव पुराण महाभगवान।